हाँ भाई, तेरे अंदर हिम्मत है क्या लेने की, या तेरी औकात है क्या लेने की, ये तेरा बजट है क्या लेने का। तो सजीव व्यक्ति की सजीव व्यक्ति से बातचीत चल रही है, जो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की निर्जीव चीज लेना चाहता है और अपनी निर्जीव चीज इसको देना चाहता है। गंगा आवन हार है तो भागीरथ के सर पड़ गई। हाँ जी नमस्कार। तो सबसे पहले तो मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज की इस लाइव क्लास में। और आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो विषय है क्या, बेचने की कला, Art of Selling. और आपकी टीम में से बहुत सारे लोगों का हमारे ऑफिस में पहले रिक्वेस्ट आ गया था कि सर आज की पूरी ट्रेनिंग ना सेल्स के बारे में आप देने वाले हैं, और रिक्वेस्ट ये हिंदी में देना, क्योंकि आपके जो बायर हैं वो आपसे हिंदी में बात करना पसंद करते हैं। तो आज की पूरी की पूरी स्टोरी और पूरी की पूरी ट्रेनिंग मैं आपको हिंदी में डिलीवर करने वाला हूँ, एक एक शब्द को हिंदी में ही स्पष्ट करूंगा।
Mettas Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
तो देखिए, बेचने की कला के बारे में बात करते हैं ना, तो बेचने की कला दो तरह से होती है। कई बार क्या होता है कि हमारी लाइफ में ऐसे ग्राहक आते हैं जिसमें हमारे अंदर बेचने की कला हो या ना हो, वो उस प्रोडक्ट को खरीद ही लेते हैं। मतलब आपकी काबिलियत से उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको प्रोडक्ट चाहिए था। अब वहां पर चाहे आप बैठे हो, आपका रिप्रेजेंटेटिव बैठा हो, आपकी कंपनी का पियोन बैठा हो, पानी पिलाने वाला बैठा हो, गेट कीपर बैठा हो। कई बार होता है ना, आप अपनी शॉप से, अपने शोरूम से बाहर चले जाते हैं और आपका कोई क्लाइंट आता है, फोन करता है कि जी मैं आपके शोरूम पर आया था और यहाँ तो कोई है नहीं, तो आप कहते हो मेरी पियोन से बात कराओ, तो पियोन को बोलते हैं सर को ये चीज़ चाहिए, पूछ लो क्या चाहिए, जो चीज़ चाहिए उनको दे दो, और वो भेज देता है। इसका मतलब वो पानी पिलाने वाला व्यक्ति, पियोन या वो गेट कीपर आपकी कंपनी का सेल्स एग्जीक्यूटिव नहीं हो गया। आज जिस विषय पर हम बात करेंगे वो वो विषय है जिसमें हम सेल्स को जनरेट करते हैं, मतलब लोगों की इच्छा को सेल्स में कन्वर्ट करते हैं। देखिए, दो तरह की बातें हैं। कई बार किसी चीज को खरीदने की इच्छा लोगों के मन में होती है, लेकिन क्या वो उस समय खरीदने के लिए तैयार है या नहीं, वो इस बात पर निर्भर करता है कि कब उसको वास्तविकता में उस चीज की जरूरत पड़ेगी। तो दो बातें हो गई, एक इच्छा और एक जरूरत। इच्छा का मतलब है कि वो खरीदेगा कब ये नहीं पता, और जरूरत का मतलब है कि अब वो खरीदेगा। तो किसी की भी इच्छा को जरूरत में कन्वर्ट कर दे वो है असली सेल्समैन। फाइन। तो आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो विषय क्या है, बेचने की कला। बेचने की कला में कौन सी बात हम सीखेंगे, किसी को कुछ भी बेचे और कैसे बेचे। आपके पास जो भी चीज है ना, हर चीज जो आप बेचना चाहते हैं उसको बेचने के लिए एक स्पेसिफाइड कला चाहिए और उसी कला के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, आपने एक बात और सुनी होगी, मैंने अभी आपसे कहा था कि एक वो बायर है जिसको चीज चाहिए ही चाहिए, चाहे आप बेचो या आपका पियोन बेच दे। तो ठीक उस तरह से वो पहले कहावत कही जाती थी कि भाई गंगा आवन हार है तो भागीरथ के सर पड़ गई। मतलब गंगा को तो पृथ्वी पर आना ही था, वो भागीरथ के थ्रू आ गई तो भागीरथ का नाम हो गया, या भागीरथ के ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई। तो ऐसे ग्राहक के बारे में हम बात नहीं करेंगे जिसको प्रोडक्ट चाहिए ही चाहिए, चाहे आप दो, चाहे आपका पियोन दे, चाहे आपका गेट कीपर दे, चाहे आपका सिक्योरिटी गार्ड दे दे आपके भी पर, वो सेल्स की कला नहीं है। फाइन। तो आज हम बात करेंगे ऐसी सेल्स की कला के बारे में जहां पर आपने उन लोगों को चीजें बेची हैं जिनको उस चीज की जरूरत थी, इच्छा थी लेकिन अभी जरूरत नहीं थी, उसकी इच्छा को जरूरत में कन्वर्ट करके आपने उसको सेल कर दिया। फाइन। मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं कि जीवित रहने के लिए, जिंदा रहने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या है? ऑक्सीजन, हवा। अगर हवा सांस नहीं मिलेगी ना तो कुछ ही मिनट में एक व्यक्ति स्वर्ग से दार जाएगा, है ना। ठीक उस तरह से बिजनेस को जीवित रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? सेल। दुनिया के बड़े से बड़े बिजनेस, चाहे वो अंबानी हो, अडानी हो, टाटा हो, कोई भी कंपनी हो, हर कंपनी में कंपनी की ग्रोथ केवल तभी संभव है जब उस कंपनी में सेल हो। कहते हैं ना उसका शेयर महंगा हो रहा है इसलिए कंपनी की वैल्यूएशन बढ़ रही है, लेकिन शेयर भी तभी महंगा होगा जब कंपनी में सेल होगी और कंपनी प्रॉफिट कमा रही होगी। तो प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन ही बहुत लंबे समय तक सर्वाइव कर पाती है। जिस तरह से जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत है, ठीक उस तरह से बिजनेस को जिंदा रखने के लिए सेल्स और प्रॉफिट की जरूरत है। आज इसी विषय को हम समझेंगे कि हम ऐसा क्या करें कि हम आसानी से सेल जनरेट कर पाएं और बिजनेस में अच्छा प्रॉफिट हो और हमारी भी ग्रोथ हो। फाइन। तो देखिए, ग्राहक की मानसिकता के मनोविज्ञान को समझो। सबसे पहला स्टेप क्या है, आपका जो बायर है ना, उसका एक थॉट प्रोसेस है। जब किसी चीज को खरीदने की इच्छा पैदा होती है तो जरूरी नहीं कि उस समय उस चीज को खरीद ही ले। अब उसकी मानसिकता को हमें समझना है, क्योंकि उस ग्राहक को आपको जब तक फॉलो करना है जब तक वो सेल्स में कन्वर्ट ना हो जाए। मैंने क्या कहा, उसके पास क्या है, इच्छा, खरीदने के लिए भी तैयार नहीं है। तो आपको क्या करना है, उसकी मानसिकता को स्टडी करना है, क्योंकि आप उस ग्राहक को लगातार फॉलो अप करेंगे तो आपके फॉलोअप में ऐसा नहीं होना चाहिए जैसे कोई रोबोटिक फॉलोअप है। आप देखो, बहुत सारे आपको बैंक के लिए कॉल आता है, हाँ जी सर लोन चाहिए, क्रेडिट कार्ड चाहिए, आप कहते हैं नो, कहते हैं अच्छा ओके थैंक यू, है ना। तो बहुत सारे लोगों को सेल्स की पिच ही नहीं पता कि सेल्स की पिच हमें करनी कैसे है। और अगर आप सही तरीके से सेल्स की पिच पर काम कर लें तो बहुत आसानी से किसी भी ग्राहक की इच्छा को उसकी जरूरत में बदल सकते हैं, बशर्ते आपका रिलेशन ऐसा डेवलप हो जाए कि वो आपसे बात करने के लिए तैयार हो। सामान्यतः ग्राहक अपने कॉलर से या सेल्समैन से बात करने के लिए तैयार नहीं होता, टेलीकॉलर की बात सुनने के लिए तैयार नहीं होता। तो आपके अंदर कन्विंसिंग पावर होनी चाहिए। और किसी भी व्यक्ति को यदि कन्विंस करना है तो दो ही तरीके हैं, या तो वो आपका क्लोज फ्रेंड हो, आपको जानता हो, आपका रिलेटिव हो, तो आपकी बात वो सुनेगा और समझेगा, या आप उसकी मानसिकता को समझ जाओ कि वो उसका दिमाग कैसे काम करता है। अब किसी भी व्यक्ति के दिमाग को समझने के लिए ना हमें, क्योंकि हम देखो प्रोडक्ट और मनी के बीच में काम नहीं कर रहे, क्योंकि आपके पास प्रोडक्ट है और कंज्यूमर के पास मनी है, लेकिन दोनों ही निर्जीव चीज है, दोनों ही निर्जीव चीज है। खरीदेगा कौन? बायर। और बायर कौन है? एक व्यक्ति, सजीव चीज। और बेचेगा कौन? एक सेल्समैन, वो क्या है? वो भी सजीव। तो सजीव व्यक्ति की सजीव व्यक्ति से बातचीत चल रही है, जो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की निर्जीव चीज लेना चाहता है और अपनी निर्जीव चीज इसको देना चाहता है, यही मीनिंग है। आपने कहा था हिंदी में बोलना, तो आज इतनी सारी हिंदी के वर्ड आपको बता दूंगा कि आपके डिक्शनरी में हिंदी के नए वर्ड्स भी आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है, आपको अपने ग्राहक की मानसिकता को समझना है कि उसका थॉट प्रोसेस क्या है, वो कैसा सोचता है, कैसा समझता है, उसकी इच्छा क्या है, उसकी जरूरत क्या है, उसके मन में डर क्या है। बहुत सारे लोग जब प्रोडक्ट खरीदने की इच्छा शो करते हैं ना, तो उनके मन में प्रोडक्ट को लेकर बहुत सारे डर होते हैं कि कहीं खराब ना हो जाए, कहीं महंगा ना चिप जाए मुझे।
है ना, या कहीं ऐसा ना हो उसकी लाइफ ज्यादा ना हो, या ऐसा ना हो जो अमाउंट मैं पे कर रहा हूँ वो महंगा खरीद लूं, या ऐसा ना हो कि उसकी क्वालिटी अच्छी ना हो। तो उसके मन में बहुत सारे डर होते हैं, बहुत सारी समस्याएं होती है जिसका समाधान वो चाहता है, और समस्याओं का समाधान चाहता है मतलब किसी ना किसी चीज को लेकर उसके पास कोई दर्द है, उसकी पसंद क्या है। कई बार क्या होता है कि हम बहुत सारी चीज ग्राहक को बेचना चाहते हैं पर ग्राहक आपके प्रोडक्ट को पसंद ही नहीं करता है। तो आपको यह भी समझना जरूरी है कि उसकी पसंद क्या है, उसकी नापसंद क्या है, कि किन किन चीजों को नहीं पसंद कर रहा है, किस तरह की बातों में उसकी रुचि है। मैंने देखा है बहुत सारी कंपनी के जो सेल्समैन होते हैं ना, वो अपने ग्राहक से इतने फैमिलियर हो जाते हैं कि उनको ये भी पता होता है कि इसको किस तरह की चीजें पसंद है, इसकी रुचि क्या है, इसकी हॉबी क्या है, ये क्या पसंद करता है, क्या नापसंद करता है, और उसकी जिज्ञासा क्या है, उसके मन के जो भी प्रश्न है, जो भी डाउट है, वो सब कुछ क्लियर करने की काबिलियत आपके अंदर होनी चाहिए। और वो केवल तब होगी जब आपको अपने प्रोडक्ट की पूरी जानकारी होगी, उससे मिलने वाले लाभ की पूरी जानकारी होगी, उसमें कितना पैसा लग रहा है उसकी जानकारी होगी, और कस्टमर का बजट क्या है और क्या वो बजट खर्च करने के लिए तैयार है। उसके मन में जिस दिन बजट खर्च करने की इच्छा पैदा हो जाएगी ना कि अब तो मुझे वो प्रोडक्ट चाहिए ही चाहिए, तभी वो आपसे डील करेगा। इसीलिए सबसे पहला काम क्या है, अपने ग्राहक की मानसिकता, मतलब उसके दिमाग की स्थिति को समझो, उसके मनोविज्ञान को समझो, साइकोलॉजी को समझो। और कहते हैं ना, दो लोग आपस में एक दूसरे को तभी पसंद करते हैं दोनों दोनों की साइकोलॉजी आपस में मैच करती है, एक दूसरे के प्रति आकर्षण तभी होता है जब साइकोलॉजी मैच करती है। तो बेचने की कला का मतलब क्या है? बेचने की कला का मतलब ये नहीं है कि आपने सेल कर दी, किसी प्रोडक्ट या सर्विस को बेचना नहीं है। वो क्या है, लोगों को समझने की कला है। अगर आप लोगों को समझने की कला को समझ जाएं तो आप आसानी से किसी भी व्यक्ति को कोई भी प्रोडक्ट बेच सकते हैं। जरूरत क्या है, उसी सारी चीजें, उसकी इच्छा क्या है, जरूरत क्या है, डर क्या है, समस्या क्या है, दर्द क्या है, पसंद क्या है, नापसंद क्या है, रुचि क्या है, जिज्ञासा क्या है, बजट क्या है, और कब वो पैसा खर्च करने के लिए तैयार है। और इसके लिए आपको बहुत अच्छी प्रैक्टिस करनी होगी, ज्यादा से ज्यादा लोगों से बात करनी होगी। क्योंकि देखिए मार्केटिंग के लोग इतने सारे लीड लेके आते हैं ना, वो कैसे कैसे फील्ड में जाते हैं। हम ऑनलाइन लीड्स लेकर आते हैं, हम डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू लीड लेके आते हैं, पर्सनल रेफरेंसेस के थ्रू लीड लेके आते हैं। उसके बाद भी अगर डील नहीं होती तो कहीं ना कहीं हमारे कम्युनिकेशन स्किल में कोई कमी है। हम ये समझ ही नहीं पाते कि ग्राहक हमें अच्छे से समझ जाए। कहते हैं ना कि सेल्समैन की विश्वसनीयता ग्राहक के प्रति अगर अच्छी हो जाए तो वो ग्राहक उससे एक तरह से रिलेशन में आ जाता है, एक बिजनेस रिलेशन डेवलप कर लेता है और उसके बाद डील करता है। तो सबसे पहला काम क्या करना है, हमें ग्राहक के मनोविज्ञान को समझना है। उसके बाद स्टोरी जो प्रभावित कर सके, किसी भी कंज्यूमर पर कोई प्रभाव डाल सके। अब देखिए हर ग्राहक जो होता है ना, जो प्रोडक्ट खरीदता है, उस प्रोडक्ट के पीछे एक स्टोरी होती है। ज्यादातर वो आपसे पूछता है अच्छा चलो ये बताओ आपका प्रोडक्ट कहाँ कहाँ लगा हुआ है, किस किसने खरीदा हुआ है, आपकी सक्सेस स्टोरी को जानना चाहता है, आपकी कंपनी के बारे में जानना चाहता है, उसकी प्रोग्रेस के बारे में जानना चाहता है, उसके मालिक के बारे में जानना चाहता है कि भाई जिस कंपनी से मैं खरीद रहा हूँ कोई ऐसा ना हो कि नॉन विजनरी पर्सन हो। तो वो क्या जानना चाहता है, आपकी कंपनी से रिलेटेड स्टोरीज। और वो स्टोरीज क्या होती है, आपके संतुष्ट व खुश ग्राहकों के अनुभव उनको जरूर साझा करें। अगर आपके सेटिस्फाइड क्लाइंट्स हैं, किसी के आपने प्रोडक्ट दिया है, इंस्टॉल किया है, तो उससे संबंधित इंफॉर्मेशन शेयर करें। और आजकल लोग ना एक बड़ा अच्छा ट्रेंड चल गया, इन्फ्लुएंसर्स सेलिब्रिटीज या ब्रांड्स के साथ अगर आपने काम किया है तो आपकी विश्वसनीयता बड़ी हो जाती है। तो आप उनको बताइए कि आपकी कंपनी की उपलब्धियां क्या हैं, किन किन प्रसिद्ध ग्राहकों के साथ आपने काम किया है, आपकी कंपनी की सफलता क्या है। ध्यान रखिए, जिस कंपनी में सेल्स का वॉल्यूम बहुत अच्छा होता है वो कंपनी ग्रो करती है, और जो कंपनी ग्रो करती है उस ग्रोइंग कंपनी के साथ ग्राहक को भी ये विश्वास होता है कि ये कंपनी भविष्य में और आगे बढ़ेगी और मुझे और अच्छे तरीके से प्रोडक्ट और सर्विस से संबंधित सुविधाएं देती चली जाएगी। तो आपको क्या करना है, अपनी कंपनी से संबंधित जो भी आपके बिजनेस से संबंधित, प्रोडक्ट से संबंधित, आपके क्लाइंट से संबंधित, ब्रांड से संबंधित जो भी स्टोरी है वो कस्टमर के साथ शेयर करें। मतलब कस्टमर जानना चाहता है रियल लाइफ एक्सपीरियंस। कई बार कहता है ना आपका प्रोडक्ट मुझे कहीं दिखा दो, तो अगर आप उसको प्रोडक्ट दिखाते हैं तो उसका लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन बढ़ जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्टोरी ऐसी बताओ जो उस व्यक्ति को प्रभावित कर सके, और अपनी विश्वसनीयता का भरोसा दिलाओ। अभी अपनी विश्वसनीयता का भरोसा का मतलब क्या है? देखिए, ग्राहक प्रोडक्ट बाद में खरीदेगा, पहले वो आपको खरीदेगा। अब आपको लग रहा होगा हम क्या अपने आप को बेच रहे हैं। आपको बेचने का मतलब आपके बेचने की कला को खरीदेगा। अगर आप किसी भी ग्राहक के मन में विश्वास पैदा कर पाए कि you are the right person जिससे वो प्रोडक्ट खरीदने जा रहा है, तो वो प्रोडक्ट आपसे ही खरीदेगा। इसको एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूं। भाई एलआईसी तो भारत की एक बहुत बड़ी कंपनी है ना, और एलआईसी में लाखों एजेंट हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति से इंश्योरेंस ले ले। इंश्योरेंस पॉलिसी फिक्स है। मान लीजिए जीवन आनंद एक पॉलिसी है, तो जीवन आनंद एक पॉलिसी है जिसको कोई भी बेच दे, मिलने वाले लाभ सेम होंगे क्योंकि वो एलआईसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन उसके बाद भी लोग अपने विश्वसनीय एलआईसी एजेंट से ही पॉलिसी कराना पसंद करते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर आपकी विश्वसनीयता का भरोसा उसको होता है कि जिस पर्सन से मैं चीज ले रहा हूं ना, वो बड़ा विश्वसनीय पर्सन है, वो क्रेडिबल पर्सन है, उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कहीं मुझे समस्या आएगी तो मेरी हेल्प करेगा। अरे हेल्प क्या करेगा, पॉलिसी के जो नॉर्म्स हैं, जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, वो भी उनको फॉलो करेगा, और एक नौसिखिया अगर कोई सेल्स एग्जीक्यूटिव है या एलआईसी एजेंट है वो भी उन्हीं को फॉलो करेगा, वो भी उन्हीं टर्म्स के थ्रू जाएगा, क्योंकि पैसा कौन देगा, एलआईसी। लेकिन उसके बावजूद भी एलआईसी पॉलिसी नहीं बिकती, उस एजेंट की विश्वसनीयता बिकती है। और अगर आप अपने ग्राहक के मन में अपनी पावर, अपनी विश्वसनीयता बना पाएंगे तो आप आसानी से सेल्स का वॉल्यूम बढ़ा पाएंगे। और वो कब होगा? पहली वाली बात, जब आपका उसका डर, उसकी जिज्ञासा, उसकी इच्छा, उसकी लाइक, उसके डिसलाइक, उसकी रुचि, उसका बजट, उसके खर्च करने की क्षमता, खर्च करने की इच्छा, दोनों अलग बातें हैं। खर्च करने की क्षमता, खर्च कितना भी कर सकता है पर कितना खर्च करने के लिए तैयार है। कई बार देखा है कि एक गरीब आदमी भी बहुत सारा पैसा इकट्ठा करके खर्च कर देता है, लेकिन कई बार एक बहुत अमीर आदमी भी बहुत अधिक पैसे में से थोड़ा सा खर्च करने में कंजूसी दिखाता है। तो इच्छा होना और खर्च करने की काबिलियत होना दोनों अलग अलग बातें हैं। फाइन। इसके अलावा क्योंकि वो आपसे प्रोडक्ट नहीं खरीद रहा, आपके विश्वास को और भरोसे को खरीद रहा है। उसे यह पता है कि जिस व्यक्ति से मैं प्रोडक्ट ले रहा हूं वो बहुत विश्वसनीय है, और आप अपनी कंपनी के इतने पुराने एम्प्लॉय हैं, इतने लंबे समय से कंपनी में काम कर रहे हैं, तो आपकी विश्वसनीयता कंपनी की विश्वसनीयता मानी जाती है। यह माना जाता है अगर ये बंदा कोई बात कर रहा है तो वो कंपनी की बात है। तो अपने आप को इतना, उस व्यक्ति को ऐसा भरोसा दिलाएं, ऐसा विश्वास दिलाएं कि आप ही कंपनी हैं, आप ही डिसीजन मेकर हैं। अगर आपने कोई बात कमिट कर दी तो वो बात हंड्रेड परसेंट होनी है। अगर ये कला आप अंदर अपने डेवलप कर लेते हैं कि लोगों को आपके ऊपर, आपकी बात के ऊपर, आपके शब्दों के ऊपर पूर्ण रूप से विश्वास हो जाए, तो वो आपसे खरीदने के लिए तैयार है। होता है ना ऐसा कि कंपनी में एक बायर आता है जो रेगुलर कोई सेल्समैन उसको फॉलो कर रहा है, उस समय पर वो सेल्समैन वहां अवेलेबल नहीं है, तो कस्टमर आते हैं उसका नाम पूछता है, हाँ जी मिस्टर फलाना वहां पर मिलेंगे हैं यहाँ पर? वो कहता है ये नहीं है, तो वापस चला जाता है। कई बार कहता है नहीं मेरे को उन्हीं से लेना है, है ना। तो उस व्यक्ति के होने से प्रोडक्ट चेंज नहीं होगा, लेकिन उसकी विश्वसनीयता जुड़ जाती है। और निर्णय लेने के लिए विनम्रता पूर्वक चैलेंज करें। अब ये ना बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी डील को क्लोज करने में, कि जहां पर हम क्लाइंट को चैलेंज कर देते हैं। अब चैलेंज का मतलब ये नहीं कि हाँ भाई तेरे अंदर हिम्मत है क्या लेने की, या तेरी औकात है क्या लेने की, ये तेरा बजट है क्या लेने का। चैलेंज ये नहीं, चैलेंज मतलब उसको डिसीजन लेने के लिए तैयार कर दें। मैंने साथ में लिखा है विनम्रता पूर्वक। इतनी विनम्रता से आप चैलेंज करें कि वो व्यक्ति चीज को लेने के लिए तैयार हो जाए। जैसे आपने देखा ना, बहुत सारे सेल्समैन एक चैलेंज करते हैं बायर को कि सर अगर आप अभी डिसीजन लेने के लिए तैयार है ना तो मैं आपको एक्स्ट्रा ये बेनिफिट देता हूं, मेरी तरफ से मैं आपको दस हजार का एक्स्ट्रा डिस्काउंट देता हूं मेरी तरफ से, लेकिन आप अभी इसको डील को क्लोज करें, या रेट बढ़ने वाले हैं डील को आप क्लोज करें। या अगर सर आपको लगता है ना कि भाई मैंने आपको सही तरीके से कन्विंस किया है, सही तरीके से बात समझा पाया हूं और आपको विश्वास है मेरे ऊपर, तो आप इस डील को क्लोज करें। चैलेंज करते हैं उसको सीधा सीधा डील क्लोज करने के लिए। इसका एक एग्जाम्पल मैंने बताया, कई बार कहते हैं कि सर ये मेरी तरफ से ऑफर है ना, वो आज आज के लिए, मैं अगर आज आप मुझसे डील करते हैं तो मैं आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट ये दे सकता हूं, ये एक्स्ट्रा डिस्काउंट ये दे सकता हूं, ये एक्स्ट्रा गिफ्ट ये दे सकता हूं, या आपके लिए मैं कंपनी से फाइट कर सकता हूं आज, लेकिन कल नहीं। तो वो चैलेंज करते हैं एक तरह से ग्राहक को विनम्रतापूर्वक, एक तरह से उसकी साइकोलॉजी को हिट करते हैं। अगर आप कंज्यूमर की साइकोलॉजी को हिट करने में एक्सपर्ट हो गए ना, तो समझ ले डील क्लोज होनी होनी है, क्योंकि सेल्समैन का प्रभाव ही कंपनी का प्रभाव माना जाता है। जैसे दो बैंक्स आप देख लीजिए, एक सरकारी बैंक और एक प्राइवेट बैंक। सरकारी बैंक भी वही काम करता है जो काम प्राइवेट बैंक करता है, लेकिन उसके बावजूद भी आपको एक किंग स्टाइल कहां फील होता है? प्राइवेट बैंक में जाकर। जब बैंक में आते हैं, आइए सर, बैठिए सर, बताइए सर क्या करना है, भाई भाई सर फॉर्म में भरवा देता हूँ, एग्जीक्यूटिव से बात करा देता हूँ, जा जाके आपके साथ काम कराएगा। और गवर्नमेंट बैंक में, सरकारी बैंक में पूछो ना जी पैसे निकालने हैं, वहाँ वो कर देगा, वहाँ वो कर देगा, लंच टाइम चल रहा है, सर्वर बिजी है, काम नहीं हो रहा है। तो विश्वसनीयता कैसे पैदा होगी? जब आपके प्रति विश्वसनीयता होगी। तो कर्मचारी ही कंपनी को रिप्रेजेंट करता है। इसीलिए जरूरत है अपनी पावर को बढ़ाने की, अपनी योग्यता को बढ़ाने की और इन सभी पॉइंट्स पर ठीक तरीके से अमल करने की। और वो पॉइंट्स क्या हैं, एक बार वन शॉट में आपको बता देता हूं ताकि आपने जो भी नोट किया है आप उसको रिवाइज कर लें। अगर आप ये कला सीख गए ना तो किसी को कुछ भी बेच सकते हैं। कुछ भी मतलब जिसको चीज, जिस चीज को खरीदने की ग्राहक की इच्छा है उसकी इच्छा को उसके जरूरत में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्या पहले तो सबसे पहली चीज क्या, ग्राहक के ग्राहक की मानसिकता और मनोविज्ञान को समझो। पहले समझ लो भाई उसकी मानसिकता क्या है, उसका मनोविज्ञान क्या है, वो कैसा पर्सन है। बहुत सारे पर्सन ना टॉकेटिव होते हैं, बहुत ज्यादा बात करते हैं, और अगर आप उनसे शॉर्ट में बात करेंगे वो आपसे रिलेशन डेवलप ही नहीं करेगा। उसे चाहिए मेरी बातें सुन ले बस, कोई सेटिस्फाई हो जाता है। बहुत सारे लोग बड़े अग्रेसिव होते हैं, बहुत गुस्सा करते हैं, उनके गुस्सा को सिर्फ सुन ले, समझ ले, पी जाए उनके गुस्सा को, तो वो कहेंगे हाँ यार ये बहुत बढ़िया बंदा है। अगर आपने पलट के जवाब दिया तो वो सुनेगा ही नहीं, है ना, होते हैं ना। तो आप उसकी मानसिकता को समझे। दूसरा, स्टोरी जो उसको प्रभावित कर सके, चाहे वो रियल लाइफ स्टोरी हो, चाहे सक्सेस स्टोरी हो, चाहे अचीवमेंट स्टोरी हो, या आपके एग्जिस्टिंग वो क्लाइंट जिनका नाम वो सुनना चाहता है, बड़े बड़े ब्रांड्स, बड़े बड़े सेलिब्रिटीज, बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स। फाइन। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, अपनी विश्वसनीयता का भरोसा दिलाएं। उसको ये विश्वास दिलाएं कि आप जो प्रोडक्ट खरीद रहे हैं ना वो कंपनी से नहीं मुझसे खरीद रहे हैं, हर चीज के लिए मैं जिम्मेदार हूं। लोगों से डायलॉग सुनता हुआ देखा है, अजी सर आप प्रोडक्ट ले जाइए, मैं हर तरह से बैठा हूं ना, ये तो एक कॉमन डायलॉग है शॉपकीपर्स का, चिंता मत करो हम बैठे हैं। तो बैठे तो वो पूरी जिंदगी वैसे भी रहेंगे, वहां काम कर रहे हैं तो, है ना, लेकिन फिर भी ऐसे विश्वास तो दिलाते हैं कि चिंता मत करो हम बैठे हैं। तो जैसे ही वो कहता ना हम बैठे हैं, उसको विश्वास हो जाता है हाँ भाई चलो ये रिस्पॉन्सिबल है, चाहे उसकी सर्विस कंपनी से मिलनी हो और वो केवल सेलर हो, बाद में सर्विस सेंटर जाना पड़े, लेकिन फिर भी ये कहेगा कि चिंता मत करो हम बैठे हैं। फाइन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपकी सेल्स को बढ़ाने के लिए और आपके अंदर वो आत्मविश्वास पैदा करने के लिए कि बेहतर तरीके से सेल उन लोगों के लिए कैसे की जाए जो भागीरथ की तरह गंगा के रूप में नहीं आए। फाइन। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम बाकी टॉपिक्स को जानेंगे, सीखेंगे, समझेंगे। मेरा रिक्वेस्ट है इन चीज़ों को नोट जो आपने किया है इस पर अमल करें, प्रैक्टिस करें, क्योंकि प्रैक्टिस से ही आप चीज़ों को समझ पाएंगे। Thank you, thanks to all of you.